Hello friends, welcome all of you on quality and facts. दोस्तों, आज मैं आपके सामने जो वीडियो लेके आया हूं ये मेरे पेड कोर्स का एक पार्ट है और आप इस पेड कोर्स को ले सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में पहले लिंक पर क्लिक करके। अपने बारे में आपको बता दूं, मेरा नाम नीरज कुमार है और मैं three time all India topper रह चुका हूं नेट जेआरएफ के अंदर। तो आप कह सकते हैं मैं एक वेरीफाइड एंड क्वालिफाइड एजुकेटर हूं। तो आप क्वालिटी एंड फैक्ट एप्लीकेशंस को डाउनलोड कर सकते हैं और वहां से इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं अगर आपको डेमो पसंद आता है। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि अधिकतर लोगों को इससे फ़ायदा हो। अपने कोर्स के बारे में बताऊं तो मेरे लेक्चर की ये पहली वीडियो, हालांकि ये पेड कोर्स का पार्ट है, लेकिन एज अ डेमो आपको ये फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ। इस लेक्चर सीरीज़ के अंदर मेरे टोटल 50 लेक्चर्स रहेंगे और उसके अंदर ऑलमोस्ट सारा सिलेबस करने, कवर करने की कोशिश करूंगा। सो, अगर आपको पसंद आता है लाइक शेयर इसको ज़रूर कीजिएगा। Hello friends, welcome all of you on quality and facts. दोस्तों, आज से हमारा ये न्यू सेशन शुरू होने वाला है और इस न्यू सेशन में अपने ड्रीम प्रोजेक्ट को लेके आया हूँ जिसकी ये पहली वीडियो है। तो इसके लेक्चर सीरीज़ में टोटल 50 लेक्चर्स होंगे। तो आज हम शुरू करने वाले हैं पहला लेक्चर। तो शुरू करते हैं और उम्मीद करता हूँ 50 लेक्चर की सीरीज़ कंप्लीट होते होते आपके सारे facts and concept almost clear हो जाएंगे। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे दिया है अगाना सुत का। अगाना सुत दिघा निकाय का 27वां सुत है जिसमें दो ब्राह्मणों वसेठा और भारद्वाज को महात्मा बुद्ध ने शिक्षा दी है। तो सबसे पहले आपको क्या है, बुद्धिस्ट लिटरेचर का थोड़ा बहुत ज्ञान होना चाहिए कि बुद्धिस्ट लिटरेचर आखिर क्या है। ठीक है, तो बुद्धिस्ट लिटरेचर को मेनली थ्री पिटक, तीन पिटक के रूप में जाना जाता है। थ्री पिटक या तीन पिटारी आप इसको बोल सकते हैं। थ्री पिटक के रूप में ये जाने जाते हैं। थ्री पिटक में कौन कौन से पिटक आते हैं? सबसे पहले आता है अभिधम्म पिटक, अभिधम्म पिटक। दूसरा आता है सुत पिटक, ठीक है, और तीसरा आता है विनय पिटक, विनय पिटक, ठीक है। अब देखिए, ये पहला है आपका अभिधम्म पिटक, दूसरा है सुत पिटक और तीसरा है विनय पिटक। जो दिघा निकाय है, दिघा निकाय अगान, ये जो आपका आ, सुत पिटक है उसी का एक पार्ट है।
आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। तीन पिटक है, अभिधम्म पिटक, सुत पिटक और विनय पिटक। जो अगाना सुत है ये दीघा निकाय का सत्ताईसवां सुत है। अब दीघा निकाय के बारे में भी आपको थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए। दीघा जो निकाय है, दीघा निकाय, दीघा निकाय के अंदर टोटल 34 नि-, आ, आपके, आ, डिस्कोर्स है जिसको आप सुत कहते हैं, ठीक है। 34 में से 27 है, तो क्वेश्चन किसी भी तरीके से आपसे घुमा फिरा के पूछा जा सकता है। आगे आप देख रहे हो अगाना सुत बौद्ध धर्म के धम्म से भी जुड़ा है। बौद्ध धर्म का धम्म। अब धम्म क्या है? धम्म का मतलब होता है एक ऐसा रास्ता जो मोक्ष की ओर आपको ले जाता है। महात्मा बुद्ध ने धम्म उसे कहा है जो सभी धर्मों को अपने अंदर समाहित किए हुए हैं और अच्छी अच्छी बातों को जो धर्म की अपने अंदर समाहित किए हुए हैं, और जो इस धम्म, धम्म यानी आप धर्म इसको मान सकते हैं, रिलीजन आप इसको मान सकते हैं, ऐसा रिलीजन जो आपको मोक्ष यानी सैल्वेशन की प्राप्ति करा सकता है। अगाना सुत में महात्मा बुद्ध ने जाति की उत्पत्ति तथा जीवन के उदय के रहस्य को सुलझाया है। तो इंग्लिश मीडियम वाले जो स्टूडेंट हैं वो, अ, इंग्लिश में भी इसको देख सकते हैं, आपके लिए इजी रहेगा। लेकिन यहाँ पे जो मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा वो हिंदी में ही ज़्यादा एक्सप्लेन करने की मैं कोशिश करूँगा। तो कास्ट की उत्पत्ति कैसे होती है, जाति की उत्पत्ति कैसे होती है, उसके बारे में इन्होंने इसमें बताया है और इसके तहत राज्य का विकासवादी सिद्धांत इन्होंने प्रतिपादित किया है। आप देखोगे इन्होंने, अ, डायरेक्टली उस अजम्पशन को अस्वीकार कर दिया जो कि उस टाइम प्रचलित थी कि जो, अ, पृथ्वी का जन्म हुआ है, जातियों का जन्म हुआ है या फिर मनुष्य का जो विकास हुआ है वो देवता के कारण हुआ है, देवीय शक्ति या डिवाइन पावर के कारण हुआ है। उसको इन्होंने रिजेक्ट कर दिया और इन्होंने बोला कि पृथ्वी के ऊपर जो, आ, आ, जीवन का विकास है वो धीरे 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 डेवलपमेंट के कारण हुआ है, इवोल्यूशन के कारण हुआ है। मोक्ष प्राप्ति अगाना सुत का प्रमुख उद्देश्य था। तो ये आप यहाँ पे देख रहे हो जो सैल्वेशन है वो, आ, फर्स्ट ऑब्जेक्टिव था अगाना सुत का। महात्मा बुद्ध ने हिंदू ग्रंथों की आलोचना करते हुए सुत में यह संदेश दिया कि यह संभव नहीं है कि एक ही जीव की उत्पत्ति प्रभु के विभिन्न हिस्सों या शरीर के विभिन्न हिस्सों से हुई हो। तो यहाँ पे इन्होंने कटाक्ष किया है जो कि, आ, मनुस्मृति के अंदर लिखा गया था कि ब्रह्मा के शरीर से चार वर्णों का निर्माण होता है, ब्रह्मा के शरीर से चार वर्ण निकलते हैं, लाइक, आ, श-, आपके सिर से ब्राह्मण निकलते हैं, भुजाओं से क्षत्रिय, आपके, आ, जांघों से आपके वैश्य और पैरों से आपके शूद्र निकलते हैं। तो उस अजम्पशन को इन्होंने बिल्कुल नेग्लेक्ट कर दिया। इन्होंने कहा कि इट इज़ नॉट पॉसिबल कि एक ही व्यक्ति के शरीर से उसके डिफरेंट डिफरेंट पार्ट से मनुष्य का जन्म हो, तो ये बिल्कुल गलत है और इन्होंने इसके स्थान पे दिया था इवोल्यूशनरी थ्योरी। ठीक है, महात्मा बुद्ध ने वर्ण व्यवस्था के पालन के स्थान पर उचित कर्म के द्वारा मोक्ष प्राप्ति का रास्ता सुझाया। तो वर्ण व्यवस्था अब उस टाइम प्रचलित थी, मोक्ष प्राप्ति का जो साधन था वो था वर्ण व्यवस्था, कि वर्ण व्यवस्था को अगर आप फॉलो करोगे, लाइक ब्राह्मण जो है, ब्राह्मण अगर टीचिंग करेगा, क्षत्रिय अगर युद्ध करेगा और देश की रक्षा करेगा और आपका वैश्य व्यापार करेगा और शूद्र आपकी सेवा करेगा इन तीनों वर्णों की, तो क्या है, आप मोक्ष को प्राप्त कर सकते हैं। तो इसको इन्होंने बिल्कुल नेग्लेक्ट कर दिया, इनको नकार दिया और इन्होंने कहा कि मोक्ष प्राप्ति कहाँ से होगी, उचित कर्म के द्वारा। आप किसी भी जाति में अगर पैदा हुए हैं, किसी भी वर्ण में पैदा हुए हैं, अगर आप अच्छे कर्म करते हो तो डेफिनेटली आप क्या है, सैल्वेशन को प्राप्त कर सकते हैं, मोक्ष को प्राप्त कर सकते हैं। और उसी को, उचित कर्म को ही इन्होंने धम्म का नाम दिया, धम्म। अगानासुत के दूसरे भाग में जीवन की उत्पत्ति का पहलू सुलझाया गया है। तो अगानासुत के पहले पार्ट, अब ये भी आपको पता होना चाहिए, पहले पार्ट में मैंने आपको बताया कास्ट, जाति की उत्पत्ति, और दूसरे पार्ट में जीवन की उत्पत्ति को इन्होंने सुलझाया है कि लाइफ कैसे शुरू होती है पृथ्वी के ऊपर। ठीक है, इनके अनुसार आरंभ में पृथ्वी पर केवल अंधकार था और जल। तो आप एंशिएंट जो लिटरेचर है, इंडियन लिटरेचर को आप पढ़ोगे तो सबसे पहले क्या बोलते हैं, आ, आप देखते हैं सबसे पहले क्या था, हिमयुग था। हिमयुग, हिमयुग यानी पूरी की पूरी पृथ्वी क्या है, बर्फ से जमी हुई थी। उसके बाद धीरे धीरे वो पिघलती है। उसके बाद आता है जलयुग। जलयुग में आप देखते हैं विष्णु के जो डिफरेंट अवतार है उसमें भी आप देखते हैं मत्स्य अवतार जो लिया था, ठीक है, तो आ, वो धीरे धीरे इवोल्व होता है। लेकिन यहाँ पे महात्मा बुद्ध ने हिम युग, जो बर्फ युग जो है, स्नो एज, उसको इन्होंने नकार दिया और इन्होंने सबसे पहले बात की जल युग की, कि सबसे पहले पृथ्वी पर क्या था, केवल अंधकार था और जल था। धीरे धीरे सूर्य की उत्पत्ति हुई, जो सन है, जो आपका सूर्य है, उसकी उत्पत्ति होती है, जिसके कारण क्या है, जल के अंदर रासायनिक परिवर्तन होने लगा। ठीक है, इस रासायनिक परिवर्तन से क्या हुआ, कि जल के ऊपर रसायन की मोटी परत जमने लगी, जिसमें वायरस जैसे कीट की उत्पत्ति हुई। यही कीट बाद में जीव बनने लगे, ठीक वैसे ही जैसे गंदे पानी में कीड़ों का जन्म होता है। ठीक ठीक है, यहां तक I hope आपको ये समझ आ गया होगा। धीरे धीरे पृथ्वी घूर्णन करने लगी, घूर्णन घूर्णन मतलब रोटेशन ये करने लगी पृथ्वी धीरे धीरे, और जिससे क्या होने लगा, दिन और रात बनने लगे। अब सूरज जैसे आप देखते हैं अभी भी घूर्णन करती है, रोटेशन करती है पृथ्वी, तो दिन और रात आते हैं। जीवों के शरीर क्या है, धूप के कारण, सन के कारण कठोर होने लगे और कुछ जीव पानी के बाहर आने लगे। अब देखिए, जो जीव पानी के बाहर आने लगे और पृथ्वी पे रहने लगे, स्थल मंडल पे रहने लगे, वो स्थल मंडलीय जीव कहलाए गए, और जो जीव पानी के बाहर नहीं निकले उन्हें जल मंडलीय जीव कहा गया। जल मंडलीय जीव जैसे मछली, मगरमच्छ, अभी बहुत से जीव ऐसे हैं जो इक्वेटिक जीव जिन्हें कहा जाता है, इक्वेटिक जो पानी के अंदर रहते हैं, जो पानी के बाहर आ गए, जैसे कि इंसान हो गए, तो आ, इनके शरीर और भी ज़्यादा कठोर होने लगे। अगाना सुत के तीसरे भाग के अंदर origin of social order and caste की व्याख्या की गई है कि सोशल ऑर्डर की उत्पत्ति कैसे होती है, कास्ट की उत्पत्ति कैसे होती है। ठीक है, तो पहले में कास्ट की बात नहीं है, पहले में किसकी बात है, वर्ण व्यवस्था की बात की गई है। ठीक है, दूसरे में किसकी बात की गई है, आ, दूसरे में बात की गई है जीवन की उत्पत्ति की, और तीसरे में बात की गई है सोशल ऑर्डर यानी कास्ट की। तो यहां पे आप देख रहे हो क्षत्रिय जाति को अगाना सुत में खटिया कहा गया है। क्षत्रिय जो जाति है, अभी जिसे आप क्षत्रिय वर्ण भी कह सकते हैं, क्षत्रिय वर्ण को इसमें क्या कहा गया है, खटिया। तो बिल्कुल भी आपने कंफ्यूज नहीं होना है कि खटिया क्या है, खटिया क्षत्रिय को ही कहा गया है, क्योंकि ये जो हमारे लिटरेचर लिखे गए हैं, जो ये दिघा निकाय लिखा गया, ये पाली भाषा में लिखा गया है, तो पाली भाषा में क्षत्रिय को खटिया कहा जाता है। अगाना सुत के अनुसार ब्राह्मणों की दो शाखाएं थी, झायका व अझायका। अब जो झायका व अझायका, ये ब्राह्मणों की दो शाखाएं हैं, झायका एंड अझायका। अब झायका और अझायका क्या होता है वो आप देख लीजिए। झायका का मतलब है योग करना, करने वाले ब्राह्मण। अब झायका को क्या है, जयंती भी कहा जाता है, झायका को जयंती भी कहा जा सकता है। ठीक है, तो जयंती या अझायका, तो पहली है जयंती, दूसरी क्या होगी, होगी फिर अझायका। ठीक है, तो जो योग करते थे ब्राह्मण, उन्हें कहा गया जयंती या झायका अगाना सुत के अनुसार। ब्राह्मणों की दूसरी शाखा पुस्तक लेखन से जुड़ी हुई थी, जो कि लिटरेचर लिखती थी, जिन्होंने वेद लिखे, ठीक है, जिन्होंने पुराण लिखे, उन ब्राह्मणों को ये जो दूसरी शाखा थी इन्हें कहा गया अझायका। तो जो लोग योग करते थे, जो लोग योग करते थे उन्हें कहा गया झायका, और जो लोग पुस्तक लिखते थे, लिटरेचर लिखते थे, उन्हें कहा गया अझायका। शूद्र वर्ण को अगाना सुत में सुड्डा कहा गया है। तो पाली भाषा में शूद्र को क्या कहा जाता है? सुड्डा, ठीक है। और सुड्डा उन लोगों को कहा जाता था जो शिकार करते थे। जो लोग शिकार करते थे, जो लोग हंटिंग करते थे, उन लोगों को कहा जाता था सुड्डा। राजकाज के संबंध में बुद्ध ने सहमति सिद्धांत प्रतिपादित किया है। कंसेंट थ्योरी। राजकाज का मतलब है कि शासन व्यवस्था कैसे चलाई जाए, शासन व्यवस्था को कैसे चलाया जाए, उसमें इन्होंने कंसेंट सिद्धांत को अपनाया है, सहमति सिद्धांत को। यानी जितने भी प्रकार का आपका राजकाज चलाया जाएगा उसमें जो जनता होगी, जनता से भी क्या है, सहमति वहां पे ली जाएगी। जनता की सहमति के अनुसार ही कल्याणकारी राज्य का वहां पे स्थापना की जाएगी। तो नेक्स्ट आप देखते हैं माइकल सैंडल का एक कॉन्सेप्ट है, यह है प्रक्रियात्मक न्याय की आलोचना से संबंधित। प्रोसीजरल जस्टिस की आलोचना की है माइकल सैंडल ने। प्रोसीजरल जस्टिस क्या होता है, सबसे पहले आप प्रोसीजरल जस्टिस को समझ लीजिए। प्रोसीजरल जस्टिस का मतलब होता है justice by procedure. Justice by procedure, procedure के द्वारा ही आपको जस्टिस दी दिया जाएगा, जैसा कि इंडिया में अपनाया गया है। फॉर एग्जाम्पल आपके साथ क्या है, मारपीट की जाती है। फॉर एग्जाम्पल आपके साथ क्या है, मारपीट की जाती है, तो क्या होगा? फॉर एग्जाम्पल एक प्रधान के साथ मारपीट की गई है और दूसरा क्या है, एक कॉमन जो आ, इंसान है, कॉमन मैन है, उसके साथ मारपीट की गई है। तो इसमें क्या है, ऐसा नहीं होगा कि प्रधान को उसमें ज़्यादा राहत दी जाएगी या फिर उसके केस को जल्दी सॉल्व किया जाएगा। इन दोनों के कॉमन मैन और ये जो आपका प्रधान है, इन दोनों के केसेस को एक प्रोसीजर के थ्रू ही सॉल्व किया जाएगा। वो प्रोसीजर क्या होगा, आपको कोर्ट में जाना पड़ेगा, आपको कोर्ट में जाके याचिका दायर करनी पड़ेगी, उसके बाद आपकी सुनवाई होगी, फिर आपकी आगे पेशियां लगती रहेगी। तो एक प्रोसीजर अपनाया जाएगा प्रधान के लिए भी और कॉमन मैन के लिए भी, तो उसे कहा जाता है जस्टिस बाय प्रोसीजर। तो माइकल सैंडल ने इस न्याय की बिल्कुल आलोचना की है, क्योंकि प्रोसीजर के द्वारा जो आपको जस्टिस दिया जाता है बहुत ही ज़्यादा टाइम वो ले लेता है। फाइलें क्या है इसमें अटकी रहती है। पहले आ, आपकी आ, आ, वहाँ पे जो शाखा होती है, पहली शाखा जहाँ पे आप रिपोर्ट दर्ज करते हैं, अपना केस दर्ज करते हैं, वहाँ से वो नेक्स्ट स्टेप में जाएगी, नेक्स्ट स्टेप, नेक्स्ट स्टेप। उससे क्या होगा, आपको जस्टिस दिलाने में बहुत ज़्यादा देरी हो जाएगी। इसलिए माइकल सैंडल ने इसकी आलोचना की है। अब यहाँ पे पेरियार रामास्वामी ने सच्ची रामायण नामक पुस्तक की रचना की है, जो रामायण की वैज्ञानिक व्याख्या पर आधारित है। तो पेरियार ईवी रामास्वामी के बारे में हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। ये दक्षिण के तमिलनाडु के ऐसे एक धर्म सुधारी नेता थे जिन्होंने धर्म के अंदर सुधार किया, जाति व्यवस्था को इन्होंने उखाड़ फेंकने की बात की। तो इन्होंने सच्ची रामायण लिखी और आ, इन्होंने जो तुलसीदास की रामायण थी उसकी कटु आलोचना की कि ये तो एक कोरी कल्पना है। सच्ची रामायण के अंदर इन्होंने बताया कि तमिलनाडु जो राज्य था उस टाइम का, जो तमिलनाडु था, वहाँ पे किस तरीके से वहाँ पे लोग रहते थे, जो कि आप कह सकते हैं उनको वानर प्रवृत्ति के थे, मोंकी टाइप का उनका व्यवहार था, वो दूसरों की फसल वगैरह उजाड़ लेते थे। वो रियलिटी में कोई आ, बंदर नहीं थे, लेकिन उनका व्यवहार ऐसा था कि उनको बंदर की संज्ञा दी गई। तो एक्चुअली में कोई भी बंदर, कोई भी भालू युद्ध करने नहीं गए थे, ऐसी ये बिल्कुल ही कोरी कल्पना की गई है। और रामायण के अंदर, सच्ची रामायण के अंदर इन्होंने राम, राम को, जो हमारे लॉर्ड राम है, उनको इन्होंने भगवान नहीं माना, इन्होंने उनको एक राजा माना है, किंग उनको इन्होंने माना है। तो सच्ची रामायण आप पढ़ सकते हैं अगर आपने साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन देखनी है रामायण की। Theory of polyarchy Robert A Dahl ने प्रतिपादित की है। Theory of polyarchy propounded by Robert A Dahl. अब पॉलियार्की क्या होता है, अब देखो पॉलियार्की का सिद्धांत रॉबर्ट ए डेहल ने क्यों दिया। ये ओलिगार्की, ओलिगार्की आप लोगों ने पढ़ा होगा, ओलिगार्की, ओलिगार्की का मतलब होता है अल्पतंत्र। अल्पतंत्र जिसमें कुछ लोग शासन करते हैं, कुछ लोग शासन करेंगे तो डेफिनेटली वो क्या है, जनता का शोषण भी कर सकते हैं। उसके स्थान पे इन्होंने क्या बात की, इन्होंने बात की पॉलीआर्की की। पॉली का मतलब होता है मैनी, मैनी का मतलब होता है बहुत सारे, आर्की का मतलब होता है शासन। जहां पे बहुत सारे लोगों का शासन हो उसे कहा गया है पॉलीआर्की। तो इन्होंने एकात्मक सत्ता या कुछ लोगों के शासन के स्थान पे पॉलीआर्की की बात की है। Beyond ideology the revival of political theory Dante Germino की पुस्तक है। ये क्वेश्चन मैंने इसलिए यहाँ पे रखा है क्योंकि कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है पॉलिटिकल थ्योरी के रिवाइवल से रिलेटेड। तो बियॉन्ड आइडियोलॉजी, अब दांते जर्मिनो एक तो ये पॉलिटिकल थ्योरी के डिक्लाइन की भी बात करते हैं, साथ में ये एक तरीका बताते हैं, एक ये अप्रोच बताते हैं, रास्ता बताते हैं कि किस तरीके से पॉलिटिकल थ्योरी को हम रिवाइव कर सकते हैं, उसका पुनरुत्थान कर सकते हैं।
The third wave democratization in the late twentieth century, S P Huntington की ये बुक है और एस पी हंटिंगटन ने इस किताब के अंदर नई विश्व व्यवस्था का विवेचन किया है कि नई विश्व व्यवस्था किस प्रकार से होगी। नई विश्व व्यवस्था का मतलब क्या है? अब विश्व व्यवस्था यानी वर्ल्ड ऑर्डर को आपको समझना पड़ेगा। वर्ल्ड ऑर्डर कैसे डेवलप हुआ है, वर्ल्ड ऑर्डर कैसे डेवलप हुआ है। पहले आपने देखा होगा बैलेंस ऑफ पावर था, balance of power, balance of power के अंदर क्या है, ये 1919 से पहले की सिचुएशन है जब आपका फर्स्ट वर्ल्ड वॉर एंड होता है, ठीक है। बैलेंस ऑफ पावर में क्या है, जो बड़े-बड़े देश थे, बड़ी-बड़ी शक्तियां थी, वो क्या है गुट बना लेती थी और जो दूसरे गुट थे उनके बीच ये क्या है बैलेंस ऑफ पावर बनाना, बनाने की कोशिश करते थे। बैलेंस ऑफ पावर जब बिगड़ गया तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद आप देखते हैं सेकेंड वर्ल्ड वॉर से पहले द्विध्रुवीय विश्व बन गया, आ, जिसमें टू पोल्स बने थे, द्विध्रुवीय, ठीक है, टू पोल्स थे। एक आपका अमेरिका था, यूएसए था, दूसरा आपका था यूएसएसआर। टू पोल्स हमारे बनते हैं सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद। अब इसमें क्या था, इसमें भी क्या है बैलेंस ऑफ पावर था, लेकिन ये क्या है, आ, आ, दो भागों में पूरा का पूरा विश्व आ, बदल गया था। लेकिन होता क्या है, 1991 में जब डिसइंटीग्रेशन होता है यूएसएसआर का, उसके बाद एक ध्रुवीय विश्व रह जाता है, सिंगल पोलर वर्ल्ड रह जाता है। सिंगल पोलर वर्ल्ड, एक ही पोल था, वो था यूएसए। लेकिन एसपी हंटिंगटन ने न्यू वर्ल्ड ऑर्डर में क्या कहा कि अभी वर्ल्ड सिंगल पोलर नहीं है, मल्टीपोलर वर्ल्ड बन चुका है, क्योंकि इसके अंदर छोटे-छोटे ग्रुप ऐसे बन चुके हैं, लाइक सार्क आपका पावरफुल हो चुका है, आसियान आपका पावरफुल हो चुका है, आपका रीजनल ऑर्गेनाइजेशन कई है जो पावरफुल हो चुके हैं। तो इस तरीके से इन्होंने इसमें बात की है। तो नेक्स्ट यहाँ पे कॉन्सेप्ट है making democracy work, civic tradition in modern Italy. तो ये उन्नीस सौ तिरानवे में बुक लिखी गई है रॉबर्ट पुटनाम द्वारा। और ये जो बुक है यहाँ पे क्यों रखी गई है, क्यों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है, क्योंकि इन्होंने सोशल कैपिटल के बारे में इसके अंदर बात की है। जो हमारी मॉडर्न डेमोक्रेसी है, मेकिंग democracy work. आप देख रहे हो कि डेमोक्रेसी को वर्क में कैसे लाया जा सकता है, इसको कार्य रूप में कैसे लाया जा सकता है। तो डेमोक्रेसी को इफेक्टिव बनाने के इसमें सजेशन दिए गए हैं, जिसमें इन्होंने सोशल कैपिटल की बात की है। तो सोशल कैपिटल की बात किसने की है? रॉबर्ट डी पुटनाम ने मेकिंग डेमोक्रेसी वर्क के अंदर। अब कन्फ्यूशियस, कन्फ्यूशियस से रिलेटेड यहाँ पे आपको क्वेश्चन मिलेंगे। कन्फ्यूशियस का जन्म 28 सितंबर पाँच सौ इक्यावन ईसा पूर्व वर्तमान चीनी कुफू जिले में हुआ था। ये जो चीन है हमारा, चीन के कुफू जिले में कन्फ्यूशियस का जन्म हुआ था पाँच सौ इक्यावन ईसा पूर्व। कन्फ्यूशियस का जो वास्तविक नाम था, ओरिजिनल जो इनका नाम था वो कौन फूजी था, जो कि मंदारिन जो लैंग्वेज है, मंदारिन जो आप बोल सकते हैं आ, स्क्रिप्ट है, मंदारिन स्क्रिप्ट कोंज फूजी का एक लेटिन रूप है, जिसका मतलब होता है मास्टर कोंग। इसका मतलब क्या होता है? मास्टर कोंग। कन्फ्यूशियस की शिक्षाएं फाइव क्लासिक नामक ग्रंथों में संकलित है, ठीक है, इसको फाइव क्लासिक्स कहा जाता है जो इनकी शिक्षाएं हैं। कन्फ्यूशियस ने एक्चुअली में अपने आप में कोई भी ग्रंथ नहीं लिखा है। उनकी जो वाणी थी कबीर की तरह, अब देखिए कबीर को जब आप पढ़ते हैं, कबीर भी कोई पढ़े लिखे आदमी नहीं थे, ना ही उन्होंने कोई लिटरेचर लिखा है। तो कबीर की तरह कन्फ्यूशियस ने भी कोई ग्रंथ नहीं लिखा है और इनके जितनी भी वाणी है, इन्होंने जितने भी डायलॉग बोले हैं, जितने भी इनको इनके डिस्कोर्स हैं, वो इनके स्टूडेंट्स ने, इनके शिष्यों ने आ, संकलित किए हैं इनकी मृत्यु के बाद। और उनकी जो वाणी है, उनके जो डिस्कोर्स है, उनके जो डायलॉग है, उसको 20 चैप्टर्स के अंदर विभाजित किया गया है, जो लगभग 200 वर्षों के अंतरालों में लिखा गया है। 200 इयर्स, 200 साल के अंतराल के अंदर ये सारे के सारे डिस्कोर्स लिखे गए हैं। और दोस्तों चीन की जो सिशुई नदी है, चीन की सिशुई नदी है, वहां पर कन्फ्यूशियस की स्मृति है और उनका जो मकबरा है, उनका जो मूल मकबरा वहां पे बनाया गया है, उसमें कुल्हाड़ी के आकार का एक चिन्ह रखा गया है उनकी याद में। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि इनकी स्मृति कहाँ पे बनाई गई है, ठीक है, इनका मकबरा कहाँ बनाया गया, तो ये सिशुई नदी के किनारे। और इनका प्रतीक क्या है, चिन्ह क्या है, वो है कुल्हाड़ी। एक्स। कन्फ्यूशियस की जीवनी तथा शिक्षा के बारे में हेंस डायनेस्टी के समय लिखी गई पुस्तक शी जी से हमें ऐतिहासिक जानकारी मिलती है। अब हिस्टोरिकल फैक्ट आगे अगर हमें लेने हैं कन्फ्यूशियस के बारे में तो वो कहाँ मिलेंगे? ये एक बुक है शी जी, इसमें ये मिलेंगे हमें इनके सारे फैक्ट।
कन्फ्यूशियस का जॉन लॉक की भांति यह मानना था कि जो लोग स्वाभाविक रूप से अच्छे थे। अब देखिए यहाँ पे क्या है, कन्फ्यूशियस जॉन लॉक की तरह बोलते हैं, क्यों कन्फ्यूशियस जॉन लॉक की तरह नहीं बोलते हैं, जॉन लॉक कन्फ्यूशियस की तरह बोलते हैं, क्योंकि कन्फ्यूशियस पहले आए। लेकिन मैंने यहाँ पे क्यों बोला कि कन्फ्यूशियस जॉन लॉक की तरह बोलते हैं, क्योंकि जॉन लॉक आपने पढ़ा है। जॉन लॉक क्या बोलते हैं, जॉन लॉक बोलते हैं कि मनुष्य क्या है, स्वाभाविक रूप से अच्छे हैं, इसलिए प्राकृतिक अवस्था अच्छी थी। तो कन्फ्यूशियस भी सेम वही बोलते हैं, मनुष्य क्या है, प्राकृतिक रूप से अच्छे थे। कन्फ्यूशियस की नैतिक शिक्षाओं में आत्मसाधना, ठीक है, सेल्फ कल्टीवेशन, नैतिक गुणों का अनुकरण और नियमों के ज्ञान के बजाय कुशल निर्णय की प्राप्ति पर जोर दिया गया है। कुशल निर्णय की प्राप्ति की अच्छे डिसीजन कैसे लिए जाएं, अच्छे डिसीजन का यहाँ पे मतलब है ऐसे डिसीजन जिसके द्वारा व्यक्ति का खुद का विकास भी हो, उसकी आत्मा का विकास भी हो, उसकी सेल्फ डेवलपमेंट भी हो और समाज का विकास भी हो, जिससे क्या है स्टेट अच्छी तरीके से फंक्शन कर पाए। ठीक है, कन्फ्यूशियस की शिक्षाएं तर्क वितर्क पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं करती, क्योंकि तर्क वितर्क कभी भी गलत साबित हो सकते हैं। जो आज के टाइम के हमारे लॉजिक है, जिसके ऊपर हमारा आज का बोल सकते हैं पूरा का पूरा दर्शन टिका हुआ है, इसको इन्होंने बिल्कुल नेग्लेक्ट कर दिया है, क्योंकि इनका मतलब है तर्क और वितर्क जो है वो गलत साबित किए जा सकते हैं। अब क्यों इन्होंने ऐसी बात की? अगर तर्क और वितर्क के आधार पे आप ईश्वर को समझने की कोशिश करें, भगवान को समझने की कोशिश करें, तो तर्क के आधार पे आप हमेशा पाओगे कि भगवान एग्जिस्टेंस में नहीं है। अब आप बोलोगे आ, कि आ, आ, लॉर्ड जो हमारे लॉर्ड आ, जो आ, कृष्णा थे वो एग्जिस्टेंस में थे। अब इसके ऊपर अगर अगर आप तर्क करोगे उनके पास सुदर्शन चक्र था, तो आप तर्क करोगे अगर उस टाइम उनके पास सुदर्शन चक्र था तो आज उसके एविडेंस क्यों नहीं है। तो इस तरीके से इन्होंने क्या बोला कि तर्क वितर्क बिल्कुल भी सही नहीं है अगर आपने आत्मा का ज्ञान प्राप्त करना है। मार्क्सवाद की तरह कन्फ्यूशियसवाद, अब यहाँ पे कन्फ्यूशियस की बात नहीं हो रही है, कन्फ्यूशियनिज्म की बात हो रही है, कन्फ्यूशियसवाद की बात हो रही है। कन्फ्यूशियसवाद मार्क्सवाद की तरह अनेक चिंतकों के विचारों का संग्रह है, ये मात्र कन्फ्यूशियस की शिक्षाएं नहीं है। कन्फ्यूशियसवाद को जब आप पढ़ोगे तो कन्फ्यूशियसवाद मेनली थ्री स्टेजेस के अंदर, तीन भागों के अंदर ये डिवाइड किया गया है। पहला है क्लासिकल कन्फ्यूशियसवाद, दूसरा है मॉडर्न कन्फ्यूशियसवाद और तीसरा है नियो कन्फ्यूशियसवाद, नियो कन्फ्यूशियसवाद। तो कन्फ्यूशियसवाद क्या है? कन्फ्यूशियस की शिक्षाओं से रिलेटेड और उससे जुड़े डिफरेंट चिंतकों के विचारों का संग्रह है। अन्य धर्मों की तरह कन्फ्यूशियसवाद चीन का एक धर्म माना गया है, लेकिन जब इसे हम गहराई से समझते हैं तब हमें ज्ञान होता है कि ये धर्मनिरपेक्ष प्रवृत्ति का है। मेनली इसको क्या समझा जाता है? एक धर्म। कन्फ्यूशियस क्या है? कन्फ्यूशियस धर्म चीन का। लेकिन जब हम इसे डीप अंडरस्टैंडिंग से इसको समझते हैं तो ये क्या है? ये सेक्युलर नेचर का एक आइडिया है, आइडियोलॉजी है। कन्फ्यूशियसवाद मुख्यतः प्रशिक्षित सिविल सर्विस परीक्षा से संबंधित था, जिसका लक्ष्य आदर्श राज्य का निर्माण करना होता था। अब जो ट्रेंड जो सिविल सर्वेंट थे, इसकी बात सबसे पहले चाइना के अंदर की थी कन्फ्यूशियस ने। उसके बाद बात हुई है यूएसए के अंदर ट्रेंड सिविल सर्वेंट्स की। तो सिविल सर्विस कैसे रन की जाएगी, उन्हें कैसे ट्रेनिंग दी जाएगी और किस तरीके से वो अपना योगदान दे सकते हैं समाज के लिए, ये सारी बातें कन्फ्यूशियसवाद में हमें देखने को मिलती है। कन्फ्यूशियसवाद की प्रशिक्षित सिविल सर्विस का चीन में आधिकारिक रूप से 1905 में अंत हो गया। 1905 के दौरान जो ये ट्रेंड सिविल सर्वेंट थे, इसकी जो आ, वकालत की जाती थी, इसको ऑफिशियल रूप में 1905 में ख़त्म कर दिया गया है। हालांकि ये पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हुआ है, उसके बाद इसने रिवाइव किया है जिसे नियो कन्फ्यूशियनिज्म कहा जाता है। दैट्स मीन 1905 में अंत तो हो गया था, लेकिन इसका अभी रिवाइव हो चुका है। नेक्स्ट आपका कॉन्सेप्ट है Charles Tilly from mobilisation to revolution. ये चार्ल्स टिली ने एक बुक लिखी है फ्रॉम मोबिलाइजेशन टू रिवॉल्यूशन। इसके अंदर इन्होंने क्रांति के कारणों की व्याख्या की है कि क्रांति किन किन कारणों से होती है, और इन्होंने सापेक्षिक वंचना, सापेक्षिक वंचना की यहाँ पे बात की है। सापेक्षिक वंचना सिद्धांत जब आप पढ़ते हो तो कार्ल मार्क्स को उसमें आप बेसिकली पढ़ते हैं, कार्ल मार्क्स और ग्रामशी को, लेकिन सबसे पहले सापेक्षिक वंचना का जो सिद्धांत दिया था वो चार्ल्स टिली ने दिया था अपनी पुस्तक के अंदर। ठीक है, सापेक्षिक वंचना का मतलब क्या होता है कि जो आपकी जनता है और आपका जो शासन है, जनता और शासन के बीच जब इस तरीके से मनमुटाव हो जाए कि जनता जो डिमांड कर रही है वो डिमांड शासन अगर पूरा नहीं करते हैं, उसे कहा जाता है सापेक्षिक वंचना। जो जनता डिमांड कर रही है शासन उसे पूरा नहीं कर रहा है तो डेफिनेटली क्या होगा, क्रांति होगी। इसे कहा गया है सापेक्षिक वंचना। तो ये क्रांति के कारणों की बात की गई है चार्ल्स टिली द्वारा। तो State and social revolution book लिखी है थेडा स्कोकपोल ने, और स्टेट एंड सोशल रेवोल्यूशन 1979 की जो इनकी बुक है इसमें थेडा स्कोकपोल ने फ्रांस और रशिया के अंदर जो क्रांति हुई थी उसके कारणों की इन्होंने विवेचना की है इस बुक के अंदर। और नेचर क्या था फ्रांस की क्रांति का और आ, आ, रशिया की क्रांति का। Social origin of dictatorship and democracy, ये बुक की आ, बुक भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये बैरिंगटन मूर जूनियर ने लिखी है और इसमें इन्होंने क्या है, मार्क्सिस्ट अप्रोच को अपनाया है, मार्क्सिस्ट इंटरप्रिटेशन को अपनाया है। आप यहाँ पे देख रहे हो social origin of dictatorship and democracy. Barrington Moore junior कहते हैं, बैरिंगटन मूर, मूर जूनियर कहते हैं कि जो आपका डिक्टेटरशिप है या डेमोक्रेसी है उसकी उत्पत्ति के क्या-क्या कारण हो सकते हैं। तो इन्होंने मार्क्सिस्ट इंटरप्रिटेशन यहां पे दी है। That's mean पहले क्या बात की जाती थी कि क्रांति का कारण क्या होता है, क्रांति का कारण होता है आइडियोलॉजिकल। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इसको आपने लिख लेना है आइडियोलॉजिकल। ठीक है, सबसे पहले क्या बात की जाती थी कि क्रांति का कारण क्या होता है, आइडियोलॉजिकल कारण होता है, विचारधाराओं के कारण क्रांति होती है या फिर सोशल ओरिजिन के कारण क्रांति होती है कि सामाजिक जो भेदभाव होते हैं उसके कारण क्रांति होती है। लेकिन इन्होंने बिल्कुल इसको नकार दिया और इन्होंने क्या है, मार्क्सिस्ट इंटरप्रिटेशन दी, यानी आपकी डेमोक्रेसी स्थापित होती है या आपका डिक्टेटरशिप स्थापित होगा, ये इस बात पे निर्भर करता है कि वहां की इकोनॉमिक कंडीशन क्या है। इकोनॉमिक, तो मार्क्सिस्ट का मतलब क्या है, इकोनॉमिक कंडीशन वहां की क्या है। तो मार्क्सिस्ट हमेशा इकोनॉमी को ही सुप्रीम मानते हैं हर एक सिचुएशन के लिए। नेक्स्ट आप देख रहे हो ये है AOS, organisation of American state. ये 1948 में स्थापित हुई एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है। ठीक है, यहां से डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। आसियान की स्थापना 8 अगस्त उन्नीस सौ सतासठ में हुई। आसियान की जो स्थापना हुई है 8 अगस्त उन्नीस सौ सतासठ, डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है। और इसकी स्थापना हुई है बैंकॉक डिक्लेरेशन के द्वारा। तो दोनों टाइप से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बैंकॉक डिक्लेरेशन किस ऑर्गेनाइजेशन की उत्पत्ति से रिलेटेड है। ठीक है, अब देखिए, जो आसियान के ओरिजिनल मेंबर थे, ओरिजिनल मेंबर इसके पांच थे, Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore and Thailand. ये पब्लिक एड का कॉन्सेप्ट है। पीटर एफ ड्रकर ने प्रशासन में एमबीओ का सिद्धांत प्रतिपादित किया। एमबीओ का मतलब होता है मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव। तो इस कॉन्सेप्ट को आगे हम डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। कन्फ्यूशियस सिक्स आर्ट के ज्ञाता थे। कन्फ्यूशियस जो थे वो मास्टर थे सिक्स आर्ट्स के। अब छह आर्ट्स वो कौन कौन सी है? पहला है राइट्स, अधिकार, दूसरा है म्यूजिक, तीसरा है तीरंदाजी जिसे आर्ची कहा जाता है, चौथा है सारथी, सारथी का मतलब होता है जो रथ को चलाता है, और चौथा है सुलेख, सुलेख यानी कैलियोग्राफी, और पांचवा है गणित यानी मैथमेटिक्स। तो ये पांच आर्ट्स के मास्टर थे। कन्फ्यूशियस ने सरकार में पहले मैजिस्ट्रेट के रूप में काम किया, सबसे पहले मैजिस्ट्रेट ये बने, उसके बाद सार्वजनिक कार्यों में सहायक मंत्री बने और अंत में लू राज्य के न्याय मंत्री के रूप में इन्होंने काम किया। कन्फ्यूशियस के आ, जो कन्फ्यूशियस थे, कन्फ्यूशियस ने व्यक्तियों के कर्तव्यों पर विशेष ध्यान दिया, ड्यूटीज के ऊपर इन्होंने मेनली फोकस किया है और उन्होंने कहा व्यक्ति का प्रथम कर्तव्य उनके परिवार के बड़ों के प्रति होता है। तो ड्यूटीज की इन्होंने बात की है। ड्यूटीज सबसे पहले क्या है? परिवार के बड़ों के प्रति एक व्यक्ति की ड्यूटी बनती है, मेनली मोस्ट इंपॉर्टेंट मेनली इन्होंने क्या है, फादर, पितृ ऋण की इन्होंने बात की है कि जो व्यक्ति है उसका सबसे पहला कर्तव्य और सबसे पहला ऋण उसका किसके प्रति होता है, डेब्ट किसके प्रति होता है, फादर के प्रति। ठीक है। आ, ओपेक की स्थापना 1960 में हुई और ओपेक का जो हेडक्वार्टर है वियना ऑस्ट्रिया में इसका हेडक्वार्टर है। ओपेक का मतलब होता है oil producing and exporting countries. ठीक है। सर क्रीक, अब ओपेक के बारे में क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि ओपेक क्या ऑर्गेनाइजेशन है? नो, ये कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, ये एक कार्टेल है। कार्टेल, कार्टेल का मतलब क्या होता है? कार्टेल का मतलब होता है एक ऐसी आ, संस्था, ये कोई रीजनल ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, ये एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जो कि रेट्स को कंट्रोल करता है। पेट्रोल के रेट्स को कंट्रोल करने के लिए ये इंस्टीट्यूट बनाया गया है।
सरक्रीक सीमा इंडिया व पाकिस्तान के बीच है, जिसकी लंबाई छियानवे किलोमीटर है। सरक्रीक को यहाँ पे इसलिए रखा गया है क्योंकि सरक्रीक एक विवाद है, डिस्प्यूट है इंडिया और पाकिस्तान के बीच, बाउंड्री डिस्प्यूट। तो ये 96 किलोमीटर की बाउंड्री है। इसके बारे में हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। उन्नीस सौ तिरासी में गुटनिरपेक्ष सदस्य उनतीस थे। अब उन्नीस सौ तिरासी में ही मैंने यहाँ पे क्यों बात की, उन्नीस सौ तिरासी में उनतीस थे, भाई हमें क्या लेना देना। उन्नीस सौ तिरासी हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सेवंथ समिट थी नेम की, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट की ये सातवीं, सातवीं क्या थी, सातवीं ये बैठक थी और ये इंडिया न्यू दिल्ली में हुई थी। तो ये क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है उन्नीस सौ तिरासी का। सेकंड इंटरनेशनल कांग्रेस ब्रसेल्स में हुई, जवाहरलाल नेहरू ने उन्नीस सौ सत्ताईस में इसमें भाग लिया और इसका प्रभाव बहुत ज़्यादा जवाहरलाल नेहरू पे पड़ा था और कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी से ये बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए थे। इसलिए आप देखते हैं उन्नीस सौ बावन के बाद जब ये प्रधानमंत्री बने तो सोशल, जो सोशलिस्टिक पैटर्न अपनाया गया था हमारी इकॉनमी का, तो इसका बहुत ज़्यादा इनके ऊपर प्रभाव पड़ा था। सेकंड इंटरनेशनल कांग्रेस, ठीक है। तो इस कांग्रेस को क्या है, इंपीरियलिज्म के खिलाफ भी आ, कांग्रेस के नाम से भी जाना जाता है। इंपीरियलिज्म के खिलाफ कांग्रेस के नाम भी इसे जाना जाता है। पहले गुटनिरपेक्ष आंदोलन का जो सम्मेलन था उसके अंदर 25 देश सम्मिलित हुए थे, तो ये भी आपने याद रखना है। जो फर्स्ट बैठक हुई थी उसके अंदर 25 कंट्रीज थी। अब जो फाउंडर मेंबर, मेंबर्स, वैसे सभी को पता होता है लेकिन इसको याद रखना आपने, फाउंडर मेंबर्स ऑफ नेम यानी जो नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट की बात की गई थी, जो नींव रखी गई थी, तीन सदस्यों द्वारा रखी गई थी। अब्दुल नासिर जो कि मिस्र के शासक थे, मार्शल टीटो युगोस्लाविया के, और जवाहरलाल नेहरू जो कि इंडिया यानी भारत के प्रधानमंत्री थे। तो ये तीन देश या तीन लोग फाउंडिंग मेंबर है नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट के। गुटनिरपेक्ष देशों को थर्ड वर्ल्ड देश भी कहा जाता है। जो गुटनिरपेक्ष देश है इन्हें थर्ड वर्ल्ड कंट्री भी कहा जाता है। क्यों? अब ये उस टाइम के हिसाब से कहा जाता है, आज के टाइम के हिसाब से नहीं, उस टाइम के हिसाब से। उस टाइम में क्या होता था, फर्स्ट वर्ल्ड कंट्री जो कि कैपिटलिस्ट थी, ठीक ठीक है, फर्स्ट वर्ल्ड जो कैपिटलिस्ट थी, सेकंड वर्ल्ड जो कम्युनिस्ट या सोशलिस्ट थी, कम्युनिस्ट। थर्ड ऐसी जो क्या थी, गुटनिरपेक्ष थी, नॉन अलाइंड थी, नॉन अलाइंड को कहा गया था थर्ड वर्ल्ड। अब देख, आप देखते हो फर्स्ट वर्ल्ड की बात होती है, थर्ड वर्ल्ड की बात होती है, भाई सेकंड वर्ल्ड कहाँ गया? सेकंड वर्ल्ड था कम्युनिस्ट जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे में ढह गया है, इसलिए कभी भी सेकंड वर्ल्ड की बात नहीं होती। आपने किताबें पढ़ लेना है, फर्स्ट वर्ल्ड की बात होगी, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज की बात होगी। अब थर्ड वर्ल्ड से एक क्वेश्चन और भी बनता है, थर्ड वर्ल्ड कंट्री को ग्लोबल साउथ भी कहा जाता है। ये क्वेश्चन क्या है, ये अभी क्वेश्चन सेट के अंदर आया था, मे बी नेट के अंदर भी ये क्वेश्चन रिपीट हो, हो सकता है। तो ग्लोबल साउथ भी कहा जाता है थर्ड वर्ल्ड को रिसेंटली, आज के टाइम पे। तो करंट का ये क्वेश्चन है। गुटनिरपेक्ष देश वर्तमान जून 2020 में 120 है, तो जून, जून 2020 तक नॉन अलाइनमेंट जो कंट्रीज है वो 120 है, यानी अभी भी गुटनिरपेक्ष आंदोलन जीवित है और ये काम कर रहा है। हालांकि इसके टारगेट चेंज हो चुके हैं। अब क्वेश्चन इस तरीके से एमफिल में आया था, हमारे एचपीयू के एमफिल में आया था कि क्या गुटनिरपेक्ष आंदोलन है वो खत्म हो चुका है या निष्प्राण हो चुका है। ठीक है, तो ये खत्म नहीं हुआ है। नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट अब आतंकवाद के ऊपर काम कर रहा है कि आतंकवाद को हम कैसे रोक सकते हैं, हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को कैसे अचीव कर सकते हैं, तो ये सहयोग के लिए अभी भी काम कर रहा है। ठीक है, अब यहाँ पे एक क्वेश्चन गुटनिरपेक्ष ये थर्ड वर्ल्ड से यहाँ पे ग्लोबल साउथ से बन सकता है। ग्लोबल साउथ टर्म किसने यूज की, तो ये वर्ल्ड बैंक ने टर्म यूज की थी। रैशनल चॉइस थ्योरी के प्रतिपादक गैरी बेकर जाने जाते हैं। जो रैशनल चॉइस आपकी थ्योरी है, ये पब्लिक एड का एक कॉन्सेप्ट है। रैशनल चॉइस का मतलब होता है आप किसी भी चीज़ का चयन करते हैं, आप कोई भी पॉलिसी का चयन करते हैं, चॉइस चूज करते हैं किसी भी पॉलिसी को, वो रैशनैलिटी के आधार पे करते हैं। तो गैरी बेकर ने यह सिद्धांत प्रतिपादित किया था और गैरी बेकर नोबेल प्राइज विजेता है। इसी के लिए इन्हें नोबेल प्राइज मिला था रैशनल चॉइस प्रतिपादित करने के लिए। पाकिस्तान उन्नीस सौ चौवन में सीटो का सदस्य बना। सीटो का मतलब होता है South East Asia Treaty Organisation. अब देखिए सीटो जो है उन्नीस सौ चौवन में बना था, 1954 में ये बना था और 1977 में इसको डिसॉल्व किया गया था। तो ये जो सीटो था, सीटो यूएसए से रिलेटेड है। यूएसए का जो गुट था उससे ये रिलेटेड था और पाकिस्तान इसमें जुड़ा हुआ था। ये हमारे जो उस टाइम के फॉरेन पॉलिसी है उस, उस हिसाब से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इंडिया नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट के साथ जुड़ा हुआ था और पाकिस्तान यूएसए के साथ। यही कारण है कि 1971 का जो इंडो आ, पाकिस्तान वॉर हुआ उसमें यूएसए ने अपनी आर्मी को पाकिस्तान के सपोर्ट के लिए भेजा था। उसको हम आगे देखेंगे। भारत के तारापुर संयंत्र के लिए यूएसए ने उन्नीस में समझौता किया था, लेकिन हमारा जो पो, पोखरण वन होता है, पोखरण वन क्या है? जब हमने एटॉमिक एनर्जी या फिर आप बोल सकते हैं परमाणु विस्फोट जो हमने किया था सबसे पहले, उसके कारण क्या है, यूएसए ने इसमें सहायता देना बंद कर दिया, असिस्ट करना इसको बंद कर दिया। तो परमाणु संयंत्र के लिए उन्नीस सौ में समझौता हुआ था। पंचशील समझौता चीन के चाऊ इन लाई एवं जवाहरलाल नेहरू के बीच उन्नीस सौ चौवन में हुआ था, 1954 में हुआ था। पंचशील एग्रीमेंट को आपने अच्छे से पढ़ लेना है, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। पंचशील के पांच सिद्धांत है। और दोस्तों जो पंचशील सिद्धांत है इसके बारे में लोगों में थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंडिंग रहती है कि ये इंडिया और चाइना के बीच डायरेक्ट हुआ था। नहीं, ये जो पंचशील एग्रीमेंट हुआ था ये बेसिकली हुआ था तिब्बत से रिलेटेड, तिब्बत से रिलेटेड ये हुआ था। हालांकि तिब्बत अभी चाइना का हिस्सा है लेकिन ऑफिशियली नहीं है, उसने ऑक्यूपाई किया है, कब्जा किया हुआ है। तो ये चाइना के तिब्बत से रिलेटेड भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और चीन के पहले प्रधानमंत्री चाउ इन लाई के बीच हुआ था। हुआ इंडिया चाइना के बीच था, लेकिन इशू क्या था? तिब्बत का इशू। तिब्बत संबंधी शिमला समझौता 1914 में हुआ था। इससे रिलेटेड भी काफी लोग कंफ्यूजन में रहते हैं, लेकिन बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है, बिल्कुल सही बात है। तिब्बत से संबंधित शिमला समझौता 1914 में हुआ था, ये इंडिया और चाइना के बीच नहीं हुआ है, इस बात को आपने याद रखना है। ये किसके बीच हुआ है? ये हुआ है आ, ब्रिटिश इंडिया एंड चाइना के बीच में, ब्रिटिश इंडिया एंड चाइना के बीच ये समझौता हुआ है 1914 में। और मैकमोहन उस टाइम ब्रिटिश अधिकारी थे, उन्होंने मैकमोहन रेखा की नींव रखी थी। हालांकि चीन मैकमोहन रेखा को गैर कानूनी मानता है। अभी क्या है, अभी जितने भी डिस्प्यूट हमारे चाइना के साथ है मैकमोहन रेखा के कारण, तो चाइना का क्या मानना है कि ये तो ब्रिटिश इंडिया ने समझौता किया है तो हम इसको क्यों माने, ये इंडिपेंडेंट इंडिया ने तो मैकमोहन रेखा नहीं बनाई है ना, इसलिए ये डिस्प्यूट अभी भी हमारा बना हुआ है।
चीन में 1911 की क्रांति के नेता थे सन यात सेन। सन यात सेन राष्ट्रवादी नेता थे, ठीक है। चियांग काई शेक इनके बाद हुए, चियांग काई शेक जिसके साथ माओ का डिस्प्यूट था और माओ ने उन्नीस सौ उनचास में चियांग काई शेक की सत्ता को उखाड़ फेंका था और साम्यवाद की स्थापना की थी चीन में। तो पहले नेता कौन थे? सन यात सेन। उसके बाद चियांग काई शेक नेता बने थे। ये राष्ट्रवादी नेता थे, कम्युनिस्ट नेता ये नहीं थे, ये बात आपने याद रखनी है। भारत द्वारा चीन को राज्य के रूप में मान्यता 30 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को दी गई थी, तो ये डेट भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि ये डायरेक्ट क्वेश्चन यहां से आपका बन सकता है, 30 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास। सिक्किम राज्य बना 16 मई 1975, तो 16 मई को मनाया जाता है फाउंडेशन डे ऑफ सिक्किम, ठीक है। तो ये क्वेश्चन यहाँ पे क्यों रखा गया है? क्योंकि सिक्किम एक विवादित क्षेत्र था, चाइना इसको अपने क्षेत्र में आ, अपना क्षेत्र इसको मानता था। तो हमने क्या किया था, इंडिया ने इंडिया ने सिक्किम को क्या है आ, यूनियन टेरिटरी बनाया था, लेकिन जब डिस्प्यूट इसके ऊपर बढ़ने लगे तो क्या है, इसको एक फुली स्टेट, कंप्लीट स्टेट का दर्जा दिया गया था 16 मई 1975 को। सीटो, सीटो का मतलब होता है South East Asia Treaty Organisation, जिसकी स्थापना 1954 में की गई थी। लेकिन यहाँ पे एक चीज और इसमें ऐड करने को रह गई थी जो पीछे मैंने नहीं की थी, वो ये है कि इसे मनीला पैक्ट भी कहा जाता है और ये एक आठ सदस्यीय ट्रीटी थी और इसके अंदर पाकिस्तान था, जो कि पहले ही आपको बता चुका हूं। तो मनीला पैक्ट यहां पे आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। सीटो किसके द्वारा बना? मनीला पैक्ट के द्वारा। सेंटो, सेंटो का मतलब होता है central treaty organisation, central treaty organisation, जिसकी स्थापना यूएसएसआर के विरोध में फरवरी 1955 में हुई और यूएसए इसमें बाद में जुड़ा है। अब ये सेंट्रल ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है, इसमें यूएसए कब जुड़ा? यूएसए इसमें जुड़ा 1958 में और इसे कहा जाता है बगदाद पैक्ट, बगदाद या मीटो पैक्ट भी कहा जाता है, मिडल ईस्ट ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन भी कहा जाता है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मनीला पैक्ट से बना सीटो और सेंटो बना बगदाद पैक्ट के द्वारा और ये पांच सदस्यीय ट्रीटी थी और पाकिस्तान भी आ, इसका सदस्य था। 1979 में ये खत्म हो गई। सीटो कब खत्म हुई? मनीला पैक्ट से जो बनी थी सीटो खत्म हुई थी 1977 में और सेंटो खत्म हुई 1979 के अंदर।
हरि सिंह, हरि सिंह थे कश्मीर के शासक। हरि सिंह ने कश्मीर के विलय पत्र पर 26 अक्टूबर 1948 को हस्ताक्षर किए थे। ये डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जिस दिन उन्होंने विलय पत्र के ऊपर हस्ताक्षर किए थे उसी दिन से क्या माना जाता है कि आ, जो कश्मीर के लोग हैं वो चाहे तो आ, कश्मीर के ही आ, मतलब आ, इंडिया में रहे या फिर वो पाकिस्तान में जाए, तो ये 26 अक्टूबर 1948 आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ताशकंद समझौता, ताशकंद समझौता सोवियत संघ में हुआ 10 जनवरी 1966 में। ताशकंद जो है ये एक प्लेस का नाम है जो कि अभी रशिया में है, प्रेजेंटली रशिया में है। उस टाइम ये यूएसएसआर में होता था, तो यूएसएसआर का विघटन हो चुका है। तो ताशकंद समझौता क्या है, रशिया में हुआ है, सोवियत संघ के अंदर हुआ है 10 जनवरी 1966। ताशकंद समझौता किससे रिलेटेड है? ये 1965 के भारत पाक युद्ध से संबंधित है ताशकंद समझौता, ठीक है। यानी सोवियत संघ ने इसमें मीडिएशन किया है। मीडिएशन का मतलब क्या होता है? आप जिसमें मध्यस्थता करते हैं, बीच बचाव करते हैं, उसे कहा जाता है मीडिएशन या मध्यस्थता, ठीक है। इंडिया यूएसएसआर पीस ट्रीटी 1971 को हुई जब यूएसए युद्ध में पाकिस्तान का समर्थन कर रहा था। अब देखिए 1971 से पहले इंडिया की जो पॉलिसी थी नॉन अलाइनमेंट की पॉलिसी थी कि हम कहीं भी अलाइन नहीं होंगे, किन्हीं किसी भी देश के साथ हम कोई भी ट्रीटी इस तरीके से नहीं करेंगे। लेकिन होता क्या है, 1971 का जो वॉर चला हुआ था इंडिया पाकिस्तान के बीच, युद्ध पोतों को भेज दिया उन्होंने, ठीक है, बड़े-बड़े क्या है जहाजों को भेज दिया यूएसए ने, किसके सपोर्ट में? पाकिस्तान के सपोर्ट में। तो इंडिया ने क्या किया, अगर यूएसए के जो युद्धपोत थे, बड़े-बड़े जो जहाज थे, अगर उन्होंने इंडिया की नेवी के ऊपर आक्रमण कर दिया तो डेफिनेटली हमारी पराजय होनी थी बांग्लादेश के अंदर, खाड़, ये जो बंगाल की खाड़ी के अंदर। तो इंडिया ने क्या किया, इंडिया ने सीधी ट्रीटी कर ली किसके साथ, यूएसएसआर के साथ। और यूएसएसआर ने हमें अश्योर किया कि अगर यूएसए आपके ऊपर अटैक करता है युद्धपोतों से तो यूएसए, यूएसएसआर आपके साथ खड़ा है, जिसके कारण होता क्या है, यूएसए को वापस हटना पड़ा था। तो ये 20 साल की ट्रीटी हुई थी, ये भी आपने याद रखना है। 20 ईयर की ट्रीटी हुई थी, उन्नीस सौ इक्यानवे में ये खत्म हो गई क्योंकि यूएसएसआर ही खत्म हो गया और 20 साल भी खत्म हो गए थे। गोर्बाचोव, गोर्बाचोव ने 25 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में त्यागपत्र दिया, जिससे स्पष्ट हो गया कि यूएसएसआर ढह गया है। गोर्बाचोव वो व्यक्ति थे जिन्होंने दो टाइप की पॉलिसी लाई थी, जिसे ग्लासनोस्ट और पेरेस्ट्रोइका कहा जाता है। ग्लासनोस्ट और पेरेस्ट्रोइका दो इनकी नीतियां थी, जिसके कारण क्या है, यूएसएसआर जो था आपका यूएसएसआर उसका विघटन सुनिश्चित हुआ। ग्लासनोस्ट का मतलब होता है इस तरीके की पॉलिसी अपनाना जो ग्लास की तरह हो। ग्लास की तरह मतलब पारदर्शी नीतियां अपनाएंगे और पुराने रिकॉर्डों को भी खंगालेंगे। कितने लोग यूएसएसआर की वजह से मारे गए हैं उनकी तानाशाही की वजह से, वो भी निकला। जब लोगों को पता लगा कि इतनी तानाशाही, इतने जब उन्होंने पारदर्शी नीतियां अपनाई तो रिवॉल्यूशन उनके खिलाफ उठने लगी। पेरेस्ट्रोइका का मतलब होता है रिकंस्ट्रक्शन। रिकंस्ट्रक्शन, उन्होंने इकोनॉमी का रिकंस्ट्रक्शन किया, पॉलिटी का रिकंस्ट्रक्शन किया। रिकंस्ट्रक्शन से क्या हुआ, पॉलिटी का जब रिकंस्ट्रक्शन हुआ तो उन्होंने जो है प्रांत थे उनको भी स्वायत्तता, ऑटोनॉमी प्रदान की। जब ऑटोनॉमी प्रदान उनको की गई तो उन्होंने यूएसएसआर से अलग होने की मांग उठाई। तो गोर्बाचोव लास्ट आप कह सकते हैं यूएसएसआर के अध्यक्ष थे और 25 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को इन्होंने त्यागपत्र दिया। ऑफिशियली एंड होता है 25 दिसंबर को यूएसएसआर का। यूएसएसआर ने अफगानिस्तान में 1979 में हस्तक्षेप किया। तो यूएसएसआर का जो इन्वेंशन ऑफ इंटरवेंशन ऑफ अफगानिस्तान 1979 और यहीं से अफगान युद्ध शुरू होता है। यूएसएसआर भारत के कुदानकुलम परमाणु संयंत्र में सहायता कर रहा था, तो यूएसएसआर असिस्ट कर रहा था इंडिया को कुदानकुलम न्यूक्लियर प्लांट के अंदर। तो ये क्वेश्चन आपसे डायरेक्ट पूछा जा सकता है। तारापुर संयंत्र के लिए यूएसए, कुदानकुलम के लिए यूएसएसआर। येल्त्सिन रूल का रूस का पहला राष्ट्रपति था। तो रूस का निर्माण कब होता है? उन्नीस सौ इक्यानवे में। इससे पहले ये यूएसएसआर था। तो पहला राष्ट्रपति रशिया का येल्त्सिन उन्नीस सौ इक्यानवे में ये बना। भारत रूस चीन समझौता, भारत रूस चीन समझौता हुआ है 2001 में और ये गुड फ्रेंड नेबरहुड के लिए हुआ है कि अच्छे पड़ोसी देश आ, हम बनेंगे, ठीक है। भारतीय विमान का अपहरण, इसके बारे में डिटेल में आगे हम पढ़ेंगे। जो आ, इंडियन एरोप्लेन का जो हाईजैक हुआ था 24 दिसंबर 1999 को हुआ था। ये काठमांडू से दिल्ली जा रहा था और इसमें एक सौ सेवेंटी सिक्स यात्री बैठे थे। वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है इसलिए थोड़ा सा इसको मैं आ, आ, फास्ट करने की कोशिश करूंगा। भारतीय संसद पर जैश का आतंकवादी हमला हुआ था 13 दिसंबर 2001। तो ये कूट में जो मिलाने के लिए क्वेश्चन आपको आते हैं, ए का दो, बी का एक, इस तरीके से यहाँ पे डायरेक्ट क्वेश्चन आपके ये बन सकते हैं, इसलिए डेट्स आपने बिल्कुल याद रख लेनी है।
लुक ईस्ट पॉलिसी पॉलिसी को एक्ट ईस्ट पॉलिसी 2014 में पीएम मोदी द्वारा बनाया गया था। इसके बारे में डिटेल में हम आगे पढ़ेंगे क्योंकि ये अलग से एक टॉपिक लगा है आपके इंडियन फॉरेन पॉलिसी के अंदर। नेपोलियन बोनापार्ट ने 1812 में बारह में रूस पर आक्रमण किया था, जिसके कारण, जिसके बाद जार शासक से लोगों का विश्वास उठने लगा। Napoleon invade Russia 1812, most important ये आपके जर्मनी और इटली के एकीकरण से रिलेटेड है। जार शासक क्या है, सॉरी रूस से रिलेटेड है, रशिया के एकीकरण से रिलेटेड है। उसके बाद जर्मनी और इटली का भी एकीकरण होता है, क्योंकि उन्होंने सीख ली, उन्होंने सीख ली जब रूस जैसे बड़े देश के ऊपर आक्रमण हो सकता है तो जर्मनी ने सीख ली कि हमें क्या है, इंटीग्रेशन करना पड़ेगा, हमें क्या है, एकता स्थापित करनी पड़ेगी। ठीक है, तो जार शासक थे, उसका डिक्लाइन शुरू हुआ 1812 के बाद रशिया के अंदर। विदेश मंत्रालय की स्थायी समिति का गठन होता है उन्नीस सौ बानवे में। ये क्वेश्चन आपसे पहले भी पूछा जा चुका है। और जो विदेश मंत्रालय समिति होती है इसके पचास सदस्य होते हैं और विपक्षी दल का आ, आ, जो आ, इसका अध्यक्ष विपक्षी दल से होता है। इसका जो अध्यक्ष बनाया जाता है वो क्या है, ऑपोजिशन पार्टी से बनाया जाता है विदेश मंत्रालय समिति। यूएसए के प्रेसिडेंट आइजनहावर की भारत यात्रा, अब ये पहली बहुत बड़ी यात्रा थी भारत की। ये थे आइजनहावर जिन्होंने इंडिया की यात्रा की थी और बहुत सारे न्यूक्लियर प्लांट, ये तारापुर संयंत्र और बहुत से डेवलपमेंट पॉलिसी से रिलेटेड यहाँ पे संधियाँ की गई थी। दलाई लामा 1959 को भारत आए थे, तो इमिग्रेशन जो इनकी हुई थी ये 1959 को हुई थी और अभी भी ये इंडिया में ही है। कन्फ्यूशियसवाद को मानवतावाद का चीनी उदाहरण माना जाता है। कन्फ्यूशियनिज्म जो है इसे मानवतावाद का चीनी उदाहरण माना जाता है क्योंकि इन्होंने ह्यूमन वैल्यू के ऊपर इसमें फोकस किया है। मानव की स्वतंत्रता को कैसे सुनिश्चित किया जाए, मानव का विकास कैसे किया जाए, उसके जीवन को अच्छा कैसे किया जाए, इसके ऊपर इन्होंने बात की है। इसीलिए इसे humanist humanistic example of Chinese कहा जा सकता है। अरुणाचल प्रदेश को भारत का राज्य बनाने से पहले नेफा कहा जाता है। अब नेफा का मतलब क्या होता है? नेफा का मतलब होता है नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी। अब डायरेक्ट आपसे पूछा जा सकता है नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी, उसको कूट में आपको मिलाना है तो आप सीधा किससे क्या करोगे इसको मैच? अरुणाचल प्रदेश से।
गोवा 19 दिसंबर 1961 से पहले पुर्तगाल के अधीन था। ठीक है, गोवा 1961 से पहले किसके अधीन था? पोर्टुगीज के अधीन। भारतीय सेना ने पुर्तगाल को इसे छोड़ने के लिए मजबूर किया व दमन व दीव और गोवा को मिलाकर एक केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। तो गोवा पहले किसके अधीन था? गोवा पहले अधीन था पुर्तगाल के, ये अंग्रेजों के अधीन नहीं था। ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है। मिस्र हालांकि 1922 में स्वतंत्र हुआ, लेकिन 1956 में ये पूर्ण रूप से स्वतंत्र हुआ जब मिस्र के ऊपर राष्ट्रीयकरण इन्होंने किया। मिस्र की जो स्वेज नहर है, ठीक है, मिस्र कब स्वतंत्र हुआ? 1922 में, लेकिन पूर्ण रूप से स्वतंत्र कब हुआ? जब स्वेज का राष्ट्रीयकरण इन्होंने किया था। इसको भी हम डिटेल में आगे पढ़ेंगे। स्वेज नहर का जो, अ, स्वेज कनल क्राइसिस है, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है ये हमारा कोल्ड वॉर के दौरान, तो ये डिटेल में हम पढ़ेंगे इसे। यूएसएसआर के लुसियाना ने आ, मार्च 1990 में सबसे पहले स्वतंत्रता घोषित की। यूएसएसआर के अंदर एक देश हुआ करता था लुसियाना। अब कहते हैं कि क्रांति का अग्रदूत किसे कहा जाता है यूएसएसआर के अंदर। अब यूएसएसआर के अंदर लुसियाना पहला ऐसा प्रांत था, राज्य था जिसने 1990 में स्वतंत्रता की घोषणा की। वियतनाम आसियान में उन्नीस सौ पचानवे में जुड़ा। वियतनाम क्राइसिस को हम पढ़ेंगे, वियतनाम क्राइसिस क्या था डिटेल में इसको पढ़ेंगे। और वियतनाम आसियान से उन्नीस सौ पचानवे में जुड़ा। उसके बाद म्यांमार जो था वो, जिसे बर्मा कहा जाता है, वो उन्नीस सौ सतानवे में इससे जुड़ा। यूएसएसआर का विघटन, अब ये इंपॉर्टेंट आपके लिए है, यहां से क्वेश्चन आपसे कई बार पूछा गया है डायरेक्टली इनडायरेक्टली। यूएसएसआर का जो विघटन होता है, डिसइंटीग्रेशन होता है, वो पंद्रह राज्यों में हुआ। पंद्रह राज्य में ये डिवाइड हुआ। इन देशों ने इसके बाद सीआईएस बनाया। सीआईएस तो फुल फॉर्म से रिलेटेड भी क्वेश्चन आ सकता है। सीआईएस का मतलब होता है कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट्स, ठीक है, कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट। ज्ञान की शाखा त्रयी को कौटिल्य ने शास्त्रों के रूप में परिभाषित किया, ठीक है। ज्ञान की इन्होंने तीन शाखाएं बताई है। कौन-कौन सी शाखाएं बताई है इन्होंने? दंड नीति, ठीक है, दंड नीति यानी राजनीति का ज्ञान, इन्होंने आ, आ, शास्त्रों का ज्ञान की बात की है, ठीक है, और इन्होंने इकोनॉमिक्स की आ, बात की है, आ, अर्थनीति की बात की है। तीन ज्ञान की शाखाएं हैं जिसको हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। उसमें से त्रयी क्या है, जो स्क्रिप्चर्स का नॉलेज है, इंडियन स्क्रिप्चर है, वेदों की नॉलेज है, आपके पुराणों, तीन वेदों की जो नॉलेज है उसे इन्होंने त्रयी कहा। त्रयी में क्या-क्या शामिल है? त्रयी में शामिल है ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद। त्रयी का मतलब होता है ट्रायोलॉजी, त्रयी का मतलब होता है ट्रायोलॉजी, ठीक है। आसियान का प्रथम शिखर सम्मेलन 1976 बाली यानी इंडोनेशिया में हुआ। तो यहाँ पे थोड़ा सा सोचने में आपको डिफिकल्टी हो रही होगी कि इसका निर्माण तो उन्नीस सौ सतासठ में हुआ, हेडक्वार्टर इसका जकार्ता में है, लेकिन ये क्या है कि 1976 में लगभग 9 साल बाद इसकी बैठक हुई। बिल्कुल सही है, 9 साल बाद ही इसकी पहली बैठक हुई है बाली इंडोनेशिया में। राज्य का सामाजिक समझौता सिद्धांत का समर्थन सबसे पहले सोफिस्टों ने किया था। ये सोफिस्ट कौन है? सोफिस्ट एरिस्टोटल और प्लेटो के समकालीन या उनसे पहले के दार्शनिक है। इन्होंने राज्य के सामाजिक समझौते सिद्धांत का उल्लेख सबसे पहले किया था। उसके बाद किसने किया? मिडल अगर पीरियड की बात करें तो हॉब्स ने। हॉब्स के बाद किसने किया? हॉब्स के बाद किया लॉक ने, उसके बाद रूसो ने, ठीक है। एलिमेंट ऑफ लॉज या एलिमेंट ऑफ लॉ उन्नीस सोलह सौ पचास में लिखी गई है हॉब्स के द्वारा। एलिमेंट ऑफ लॉ यहाँ पे क्यों इंपॉर्टेंट है इनकी बुक? क्योंकि इन्होंने इसमें प्राकृतिक कानूनों की बात की है। तो क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है क्या हॉब्स ने प्राकृतिक कानूनों का समर्थन किया है? बिल्कुल, प्राकृतिक कानूनों का इन्होंने बात की है एलिमेंट ऑफ लॉज के अंदर। टू ट्रिटाइज ऑन गवर्नमेंट में लॉक ने संसद की सर्वोच्चता को स्वीकारा है, ठीक है। दो ट्रिटाइज जो होती है, टू ट्रिटाइज, उसमें क्या है, सुपरमेसी ऑफ पार्लियामेंट को एक्सेप्ट किया गया, जो कि आज भी विद्यमान है, आज भी अपनाई जाती है एज अ ट्रेडिशन ब्रिटेन के संविधान में। अर्थशास्त्र में महाभारत तथा मनु के विचारों का समावेश किया गया है, ठीक है। जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र है इसमें महाभारत और मनु के विचार सम्मिलित किए गए हैं, बहुत से विचार वहां से, हालांकि शुक्र के विचार भी इसमें आपको देखने को काफी मिलेंगे। लास्ट क्वेश्चन है, कोई व्यक्ति इतना गरीब ना हो कि खुद को बेचे, कोई इतना अमीर ना हो कि किसी और को खरीदे। भौतिक असमानताएं खत्म नहीं हो सकती, अतः समानता के बिना स्वतंत्रता नहीं हो सकती। ये रूसो की एक कोटेशन है कि भौतिक असमानताएं, जो आपका वे, जो असमानताएं होती है, जो इकोनॉमिक आधार पे होती है, उसको कभी भी खत्म नहीं किया जा सकता है। तो इसलिए क्या है, समानता के बिना स्वतंत्रता नहीं हो सकती है, अतः हमें इक्वालिटी स्थापित करनी पड़ेगी जितना संभव हो सके। हालांकि पूरी नहीं हो सकती है, जितना संभव हो सके। तो ये पहला लेक्चर था। अगर आपको मेरा ये लेक्चर पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। आप मुझे अपने सजेशन भी दे सकते हैं quality and fact YouTube channel के द्वारा, और हमारा जो लाइव सेशन होगा उसमें भी आप सजेशन दे सकते हैं। So thank you, thanks for watching this video.